अस्सलाम वालेकुम Students, आज का हमारा टॉपिक जो है वो inter molecular forces plus dipole dipole interaction है, ठीक है। इसको हम डिस्कस करते हैं कि Inter molecular forces या फिर Dipole Dipole Interaction जो है वो क्या है। Students, पीछे हमने बात की थी केमिकल बॉन्ड की बात की थी, हमने बोला था कि केमिकल बॉन्ड जो है हमारे पास वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है जो कि एटम्स को इकट्ठे जोड़े रखती है, ठीक है। इसी तरह से हमारे पास Inter molecular forces भी एक फोर्सेस की एक टाइप है जिसमें क्या करती है, ये मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ के रखती है। अब Inter molecular forces जो हैं केमिकल बॉन्ड की निस्बत जो है वो बहुत ज़्यादा वीक होती हैं। Students, ये बहुत ज़्यादा वीक होती हैं और Inter molecular forces को हम जो है नेबरिंग फोर्स भी कह सकते हैं, यानी कि ये नेबरिंग मॉलिक्यूल्स के दरमियान जो पैदा होने वाली अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं उनको हम नाम देते हैं Inter molecular forces का। लाइक हमारे पास ये एग्जांपल है एच सी एल की एग्जांपल है Students हमारे पास, तो इसमें हम देखते हैं कि एच सी एल जो है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, ज़्यादा आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन होते हैं और साथ में हमारे पास जो है वो हाइड्रोजन जो ग्रुप नंबर वन से बिलोंग करता है। जब ये दोनों जो है आपस में बॉन्डिंग करते हैं तो इसमें क्या होता है, क्लोरीन चूँकि ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है हाइड्रोजन की निस्बत पार्शियल नेगेटिव चार्जेस के ऊपर आ जाता है, जबकि हाइड्रोजन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज हो जाता है। तो Students हम देखते हैं कि जो साथ वाला मॉलिक्यूल है उसमें क्या होता है, उसमें भी इसी तरह से होता है, जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं उनमें क्या होता है, इसी तरह से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की वजह से पोल्स बन जाते हैं। इन पोल्स की वजह से क्या होता है कि नेबरिंग जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो कुछ इस तरह से अरेंज हो जाते हैं कि उनका नेगेटिव पार्ट जो है वो पॉजिटिव पार्ट को अट्रैक्ट करता है और पॉजिटिव पार्ट जो है वो नेगेटिव पार्ट अट्रैक्ट करता है। और ये फोर्सेस जो हैं वो काफ़ी वीक होती हैं, इनके लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड होती है वो सेवनटीन किलो जूल रिक्वायर्ड होती है, जबकि हमारे पास दूसरे बॉन्ड्स जो हैं, दूसरे आयनिक बॉन्ड वगैरह जो हैं, आयनिक या केमिकल बॉन्ड जो है उसके लिए हमारे पास एनर्जी जो चाहिए होती है वो फोर थर्टी किलो जूल रिक्वायर्ड होती है। यानी कि इसको कम एनर्जी की मदद से हम ये बॉन्ड जो है वो Inter molecular forces की वजह से जो बॉन्ड बनता है उसको हम ब्रेक डाउन उसकी कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है हमारे पास Dipole Dipole Interaction. अब Dipole Dipole Interaction हमारे पास Students क्या है, Dipole Dipole Interaction बिल्कुल सेम जो है हमारे पास, जैसे हम अभी बात कर रहे थे हाइड्रोजन क्लोराइड की बात कर रहे थे, हमने बताया कि जब हमारे पास कोई भी मॉलिक्यूल है लाइक हमारे पास एच सी एल है तो उसमें क्या होता है, उसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की वजह से दोनों में पोल्स क्रिएट हो जाते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव पोल क्रिएट होता है। पॉजिटिव और नेगेटिव पोल क्रिएट होने की वजह से इनके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव चार्जेस आ जाते हैं। अब पार्शियल नेगेटिव और पार्शियल पॉजिटिव चार्जेस आने की वजह से क्या होता है कि नेक्स्ट वाला मॉलिक्यूल जो है ऑटोमेटिकली इसके सामने जो है, लाइक हमारे पास एक हाइड्रोजन और क्लोरीन का मॉलिक्यूल है, तो उसमें क्या होगा, नेक्स्ट वाला जो मॉलिक्यूल है जो कि ऑलरेडी जिस पे पोल्स बने हुए हैं उसमें क्लोरीन के सामने जो है साथ जो है वो अट्रैक्ट करेगा उसको हाइड्रोजन जो है पार्शियल पॉजिटिव के साथ जो है वो पार्शियल पॉजिटिव आ जाएगा। यानी कि इनकी अरेंजमेंट जो है खुद ब खुद जो है वो नेगेटिव के सामने पॉजिटिव की और पॉजिटिव के साथ नेगेटिव की ऑटोमेटिकली होती जाएगी। यानी कि हमारे पास Dipole Dipole Interaction ऐसी इंटरेक्शन है जिसमें डायपोल्स बन जाते हैं, यानी कि एक पॉजिटिव एंड जो है वो दूसरे पॉजिटिव एंड से अट्रैक्ट हो जाता है। यानी कि एडजेसेंट मॉलिक्यूल जो एक मॉलिक्यूल जिसमें पोल बना हुआ है दूसरा एडजेसेंट मॉलिक्यूल उस पर इस तरह का अटैच होता है, उसके साथ जो है उसके साथ अट्रैक्ट करता है कि पॉजिटिव एंड जो है वो नेगेटिव एंड के साथ और नेगेटिव एंड जो है वो पॉजिटिव एंड की तरफ अरेंज हो जाता है। और इस तरह के जो हमारे पास जो फोर्सेस डेवलप होती हैं उनको हम Dipole Dipole Interaction का नाम देते हैं।